हलो फ्रेंज वेलकम पेक टू माय चैनल तो आज की रेचिपी है बेगन आलू की सबजी तो इससे बनाना स्टार्ट करते हैं तो इसके लिए सबसे पहले हम तेल डालेंगे उसमें थोड़ा सा जवाइन डालेंगे अब हम इसमें मेथी एड़ करेंगे साथ में जीरा डालेंगे हरी मिल्ची डालेंगे अब हम इसमें आलू और बेगन एड़ करेंगे स्वाद अनुसार नमक डालेंगे साथ में हल्दी पाउलर डालेंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे इसे लगबग 8-10 मिनिट तक अच्छे से पकने देंगे हमारे बेगन आलू अच्छे से बग गए है अब हम इसमें टमाटर डालेंगे आप चाहें तो टमाटर को काट कर ऐसे ही डाल सकते हैं पर मैंने यहाँ पर टमाटर का पेस्ट बनाकर इसे डाला है अब हम इसमें मसाले एट करेंगे मिल्ची पाउडर साथ में धनिया पाउडर और इसे अच्छे से कवर कर देंगे इससे आपके टमाटर जल्दी ही पक जाएंगे हमारे टमाटर अच्छे से पक गए हैं अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे और इसे लगबग 2 मिनिट तक पकने देंगे हमारे बेगन आलू की सबजी तयार है आपको यह रेसिपी कैसी लगी कमेट में जरूर बताएगा और प्लीज सब्सक्राइब माइ चैनल